फुकुशिमा में हुई परमाणु दुर्घटना पर रिपोर्ट आ गई। जांच दल इस नतीजे पर पहुंचा है कि इसे रोका जा सकता था। हादसे के लिए मानवीय भूलों को जिम्मेदार ठहराया गया है। बिजली कंपनियों और सरकार ने जोखिम को गंभीरता से नहीं लिया। साफ है कि जोखिम पर मुनाफे का पलड़ा भारी रहा। जर्मन में एक कहावत है कि घटना के बाद आदमी होशियार बन जाता है, लेकिन एक लाख से ज्यादा लोगों को बेघर करने का दोष सिर्फ मानवीय भूल को नहीं ठहराया जा सकता। अगर समय पर सूझबूझ से काम लिया जाए तो बहुत से हादसे रोके जा सकते हैं या उनके असर को कम किया जा सकता है। लेकिन फुकुशिमा के बाद इस सवाल का अभी तक जवाब नहीं मिला है कि विकिरण के खतरे को कैसे दूर किया जाए। अभी तो परमाणु कचरे की समस्या का भी कोई हल नहीं निकला है और ये सवाल परमाणु से बिजली पाने की भावी कोशिशों से भी पहले पूछे जाने चाहिए। भारत के लिए फुकुशिमा की रिपोर्ट बहुत मायने रखती है। तेजी से विकास करते भारत को ऊर्जा की भारी जरूरत है और उसे तय करना होगा कि जो काम पिछले दशकों में नहीं किया गया है उसकी तेजी से भरपाई के लिए लोगों के जीवन को खतरे में डालना जरूरी है क्या, या फिर सौर ऊर्जा और पवन ऊर्जा बेहतर विकल्प हैं। जिंदगी की कीमत किसी नफे नुकसान से नहीं तौली जानी चाहिए।